हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में जानेंगे जैसा कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में mandi parishad में वैकेंसी निकल कर आ रही हैं, उसमें आप कैसे आवेदन कर पाएंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि ऑफिशियल वेबसाइट इसकी जो है खुली हुई है। यहाँ पर आपको मिलेगा नोटिफिकेशन एडवर्टीजमेंट्स। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ से, तो इसका जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है यहाँ से आपको देखने को मिलेगा। इस नोटिफिकेशन में हम देख पाएंगे कि कैसे आपको आवेदन करना है, इसकी अंतिम तिथि क्या है। नोटिफिकेशन में तो यहाँ पर लिखा हुआ है, सबसे ऊपर आप देख पाएंगे लिखा है रजिस्ट्रेशन स्टार्ट डेट और रजिस्ट्रेशन लास्ट डेट। तो स्टार्टिंग डेट जो इसकी है ये चौबीस चार दो हज़ार चौबीस है और अंतिम तिथि इसकी चौबीस पाँच दो हज़ार चौबीस है। फीस जमा करने की जो तिथि बताई गई है यहाँ पर है कि चौबीस पाँच दो हज़ार चौबीस और एप्लीकेशन मॉडिफिकेशन की अगर बात करते हैं तो चौबीस चार से शुरू होकर इकतीस पाँच तक इसमें आप बदलाव कर पाएंगे। और कोई गलती आपने कर दी है तो इसे आप आसानी से सुधार पाएंगे। उसके बाद अगर आप इसका नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं तो यहाँ लिखा हुआ है व्यू एडवर्टीजमेंट पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो इसका जो एडवर्टीजमेंट यहाँ देखने को मिलेगा। अगर आप हिंदी वर्जन चाहते हैं तो हिंदी दिया गया है, इंग्लिश दिया गया है, तो इंग्लिश हिंदी जो भी आप चाहते हैं, हिंदी चाहते हैं तो हिंदी पर क्लिक करेंगे, अगर इंग्लिश चाहते हैं तो इंग्लिश वाला हम नोटिफिकेशन ओपन करेंगे। तो हम हिंदी ओपन कर ले रहे हैं। हिंदी में जैसे आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर संपूर्ण जानकारी खुल करके आपके सामने आ जाएंगी। यहाँ से देख सकते हैं लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ, विज्ञापन संख्या जीरो सिक्स परीक्षा दो हज़ार चौबीस, सचिव श्रेणी तीन ग्रेड दो मुख्य परीक्षाएं यहाँ पर दी गई हैं। विज्ञापन के प्रकाशन की तिथि सत्ताईस दो दो हज़ार चौबीस, ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करने की प्रारंभ होने की तिथि जो है चौबीस चार दो हज़ार चौबीस है, अंतिम तिथि यहाँ पर चौबीस पाँच दो हज़ार चौबीस है और शुल्क समायोजन आवेदन संशोधन तिथि जो है इकतीस पाँच दो हज़ार चौबीस यहाँ पर बताई गई है। तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं। इसे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर अन्य चीज़ें भी बताई गई हैं। फीस की बात अगर करते हैं तो फीस भी इसमें जो देखेंगे आप तो फीस यहाँ पर पच्चीस रुपये निर्धारित की गई है। भी कैटेगरी में बिलोंग करते हो, चाहे आप जनरल हो, पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जात, जनजाति, सबके लिए फीस यहाँ पच्चीस रुपये रखी गई है। यदि आपने पीटी 2023 में एग्जाम दिया है तो आप इस परीक्षा में बैठने के लिए एलिजिबल हैं और इसमें आप फॉर्म भर पाएंगे। फॉर्म भरने के बाद में कट ऑफ जारी होता है, जैसा कि सभी भर्तियों में किया जाता है। तो यहाँ से आप देखेंगे लिखा हुआ है अप्लाई, जैसे इसमें हम अप्लाई पर क्लिक करते हैं फॉर्म भरने के लिए इसका प्रोसेस खुल करके आ जाता है। अप्लाई पर क्लिक करने के बाद स्क्रॉल डाउन आप करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है secretary class third grade second, यहाँ लिखा एज इक्कीस से चालीस वर्ष यहाँ पर दिया गया है। टोटल वैकेंसी की अगर हम बात करते हैं तो कुल जो वैकेंसियाँ बताई गई यहाँ पर क्लिक करेंगे जैसे आप, टोटल वैकेंसीज में 134 हैं, एक सौ चौंतीस पदों पर भर्तियां होने जा रही है। यहाँ पर सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करते हैं, जिसे इस पर आप क्लिक करेंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर बताई गई तमाम सारी सूचनाएं दी गई हैं। यहाँ से आपको क्लिक करना है एग्री पर। एग्री पर क्लिक करने के लिए चेक बॉक्स को एक्टिव करना है, I agree पर क्लिक करना है। इस पर जैसे हम क्लिक करते हैं यहाँ कह रहा है कि through personal details through OTP, OTP से लेना चाहते हैं तो ओटीपी हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप जब आएगा तो यहाँ आपको भरना अपना पेट रजिस्ट्रेशन नंबर और ओटीपी यहाँ पर भरनी है अपने मोबाइल नंबर पर ओटीपी को यहाँ से प्राप्त करने के बाद में।
ओटीपी और कैप्चा को भरने के बाद में हम यहाँ लिखा हुआ है क्लिक here to proceed पर क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक here to proceed पर क्लिक करके ओके करेंगे तो इसका नेक्स्ट स्टेप खुल करके आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे कि जो डिटेल्स आपने पीटी एग्जाम में भरी हैं वो सारी चीजें यहाँ पर शो कर रही हैं। आपको करना क्या है, इसको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर नीचे दिया गया है अगर आप एज में छूट चाहते हैं तो यहाँ पर आपको करना है यस, नहीं कर देना है यहाँ पर नो। उसके बाद में दिया गया है जो बताई गई डिटेल्स हैं, हाई स्कूल की डिटेल्स आपको यहाँ पर पूरी भरी भराई मिल जाएंगी। इंटर में अगर कोई गलतियां उसे बदलाव करना तो आप बदलाव यहाँ से कर पाएंगे। उसका स्क्रॉल डाउन करेंगे, फिर यहाँ से आपको भरना है ग्रेजुएशन की डिटेल्स। यहाँ पर इसे बताया गया है कि must have a bachelor degree in agriculture, agriculture marketing, science, commerce, economics or agriculture economics from a recognized university यहाँ पर दिया गया है। यहाँ से आपको इसको यस करना है। इसमें जो बताई गई डिग्री है कि आपको एग्रीकल्चर में बीएससी होना चाहिए या एग्रीकल्चर मार्केटिंग में बीएससी होना चाहिए या आप कॉमर्स इकोनॉमिक्स में हो। इस तरीके से यहाँ पर डिटेल्स बताई गई हैं, इसे आप देख लेंगे। अगर आप एलिजिबल हैं, आपके पास ये डिग्रियां हैं तो इसे आप यहाँ से यस करेंगे। यस करने के बाद में इसमें अगला स्टेप बताया गया है कि आपको भरना है बोर्ड और यूनिवर्सिटी का नाम, बोर्ड यूनिवर्सिटी भरना है। फिर यहाँ पर देना है कि किस वर्ष आपने परीक्षा को पास किया है। आपको सर्टिफिकेट नंबर देना है, अगर सर्टिफिकेट नंबर नहीं तो आप रोल नंबर भर सकते हैं। इशू डेट, आपको प्रमाण पत्र या डिग्री कब जारी हुई है। और यहाँ पर लिखा है कि percentage system, grading system, percentage है या पर यहाँ पर ग्रेडिंग सिस्टम है, जो भी है इसे आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ से संपूर्ण जानकारियों को भरने के बाद में हम भरेंगे कैप्चा को। इस कैप्चा को आप सबमिट करेंगे। यहाँ से कैप्चा भरने के बाद में आपको करना है सबमिट पर क्लिक। जैसे यहाँ कैप्चा भर लेंगे उसके बाद में आप क्लिक करना है सबमिट के ऊपर। जैसे हम सबमिट पर क्लिक करते हैं तो इसका नेक्स्ट स्टेप खुल करके आएगा। यहाँ लिखा है प्लीज कंफर्म फॉर रजिस्ट्रेशन, यहाँ पे कंफर्म के लिए कह रहा है, अगर कंफर्म ओके कर देंगे हम तो अगले स्टेप के लिए यहाँ से हम बढ़ जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप पे अगली जानकारी आ जाएंगे, जो आप डिटेल्स यहाँ भरे हैं आपको शो करेंगी। फिर नीचे देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है click here to proceed for photo and signature. Photo और साइन को यहाँ पर आपको अपलोड करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो फोटो साइन जो आपने पीटी रजिस्ट्रेशन में भरा है वो फोटो साइन यहाँ पर आपको शो कर जाएगा। अगर आप इसमें बदलना चाहते हैं तो इसे आप बदल नहीं पाएंगे, आपको क्लिक करना है कंटिन्यू के ऊपर। कंटिन्यू पर जैसे हम क्लिक करेंगे आगे बढ़ जाएंगे। यहाँ से देखेंगे लिखा हुआ है कि एज प्रूफ, यहाँ से आपको इसको भरना है। ये लिखा हुआ है ये कंपलसरी है, ये अनिवार्य है, मैंडेटरी बताया गया है कास्ट सर्टिफिकेट और एज सर्टिफिकेट के बारे में। इसे आपको यहाँ से भरना है। जैसे मान लिया एज सर्टिफिकेट के लिए आप हाई स्कूल की डिटेल्स यहाँ भरेंगे, जैसा कि हाई स्कूल की जो आपकी मार्कशीट होती है इसको अथॉरिटी क्या है, यूपी बोर्ड के द्वारा जारी हुआ, किस डेट में जारी हुआ और सर्टिफिकेट नंबर आपकी मार्कशीट पर मिल जाएगा।
फिर आप अपडेट पर क्लिक करेंगे, ये सारी चीज़ें ग्रीन हो जाएंगी। इसी तरीके से आपको जाति प्रमाण पत्र की डिटेल्स भरनी है कि जाति प्रमाण पत्र डिटेल्स जो होती है, जाति प्रमाण पत्र कौन जारी करता है, किस डेट में जारी हुआ है, सर्टिफिकेट नंबर क्या है, और अपडेट कर देना है और आगे बढ़ जाना है। इसी प्रकार से हम यहाँ से जो है सर्टिफिकेट डिटेल्स भरेंगे और इश्यूइंग अथॉरिटीज की क्या रहेगी ये हम सब भरेंगे जैसा कि कास्ट सर्टिफिकेट में, और अपडेट पर क्लिक करेंगे। जैसे अपडेट पर क्लिक करते हैं तो इसका नेक्स्ट स्टेप खुलकर आता है। फिर अपडेट डिटेल्स करते हैं। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो होता क्या है कि आप डिटेल्स यहाँ से अपडेट हो जाती है, डॉक्यूमेंट डिटेल्स अपलोड सक्सेसफुली लिख करके आ जाता है। अगर मान लिया आपने गलत भर दिया है तो आप इसे डिलीट कर सकते हैं। जैसे आप डिलीट करेंगे तो ये रो फिर से खाली हो जाएंगी और अपनी डिटेल्स को आप फिर से यहाँ से फिल कर सकते हैं। फिर इसको हम स्क्रॉल डाउन करते हैं और नीचे की तरफ जाते हैं। यहाँ पर आपके द्वारा भरे गए सभी एड्रेस पूरे जो आपने भरे हैं दिखाएगा। अन्य क्वालिफिकेशन अगर आपके पास कोई है तो उसे यहाँ पर आप यस कर लेंगे, नहीं तो नो ही रहने देंगे। जैसे इसमें लिखा हुआ है कि preferences shall be given to candidate have graduate degree from a recognized university in agriculture, economics or agriculture marketing और MBA आपने अगर किया है, agriculture business management from the institute recognized by AICTE और रिक्वायर्ड टीयर ऑफ, तो यहाँ से आप इसे यस कर लेंगे, नहीं तो इसे नो ही रखेंगे। स्क्रॉल डाउन करेंगे, इन सारे चेक बॉक्सों को एक्टिव करना है और उसके बाद आपको यहाँ से भरना है कैप्चा जो दिखा रहा है, इस कैप्चा को आप यहाँ से फिल करेंगे और कैप्चा फिल करने के बाद में सेव एंड प्रोसीड पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे इस पर हम क्लिक करते हैं तो अगले स्टेप के लिए हम बढ़ जाते हैं। फिर यहाँ से मांग रहा है आपसे प्रीव्यू एडिट, अगर आप एडिट करना चाहें तो यहाँ से देखकर एडिट कर सकते हैं। अगर सब कुछ सही है तो proceed to payment of fees and final submission पर आप क्लिक करेंगे। इस पर जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ से फाइनल सबमिट के लिए नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा, ओके कर देंगे। जैसे आप ओके करेंगे तो पेमेंट वाला पोर्टल खुल करके आएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है पेमेंट, जैसा कि इसकी फीस जो है पच्चीस रुपये यहाँ से पेमेंट होगी। इसे आपको यहाँ से आगे वेरीफाई करके बढ़ जाना है। क्लिक here to पे पर क्लिक करना, ओके कर देना है। जैसे हम ओके करेंगे आगे बढ़ जाएंगे। फिर यहाँ से देखेंगे कुछ डिटेल्स बता रहा है, जैसा कि पेमेंट इसमें आपको एसबीआई के माध्यम से करना है। यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे एसबीआई, एसबीआई वाला ऑप्शन यहाँ सेलेक्ट करेंगे आप, लिखा हुआ है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इस पर क्लिक करके आप चेक बॉक्स को एक्टिव करेंगे और प्रोसीड फॉर फीस डिपोजिशन पे क्लिक करेंगे, प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ से पेमेंट के डिटेल्स आपसे मांगेगा, पेमेंट आप किस माध्यम से करना चाहते हैं ये भी बताएगा। जैसे यहाँ लिखा है नेट बैंकिंग, नेट बैंकिंग से करना है एसबीआई के, यूपीआई करना है, क्यूआर करना है। क्यूआर से करना तो क्यूआर सेलेक्ट करेंगे, पे नाउ पे क्लिक करेंगे। यहाँ से क्यूआर के लिए अगला स्टेप खुल करके आ जाएगा और यहाँ से आप देखेंगे कि क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना है अपने फोन पे से या गूगल पे, जो भी आप वॉलेट चलाते हैं उसे आप स्कैन करेंगे और क्यूआर स्कैन करने के बाद में क्या होगा, आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। इस प्रकार से आप लोग इस फॉर्म को आसानी से घर बैठे भर सकते हैं, अपने मोबाइल फोन से, लैपटॉप से भी भर सकते हैं। ये था इसका वीडियो। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।